त्राइबल लोग हैं हमारे देश में जो सरवारा है बहुजन है उसका हाथ और पैर काटने का आपने ठेका ले लिया मौदी साहब को ये जो आज पूरे देश में भारत बंद हुआ है मौदी साहब को डरना चाहिए इससे क्योंकि जब कमजोर हाशे पर लोग जो वन्चित हैं जो शोशित हैं जब वो खड़े होते हैं तो हुकुमतें का जो तख्त है वो हिल जाता है सी स्टी आक्ट के बारे में जो के खिलाफ जो सरकार आगे जा रही है मन्शा उसकी साफ है कि अगर दलित समाज के लोग ब्रहमरवाद और नागपुर के घुटनों में टेकर रहना चाहते हैं तो उन्हें दलित प्रेम मन्जोर है लेकिन हम भारत के लोग हम बाबा साब के लोग हम जो है बगस सिंग सुगदेव अश्वकुलाखा के लोग हम समाजिक न्याय के खिलाफ रती भर भी समझोता नहीं करेंगे जी इसके लिए जो भी तरीके हमें बाबा साब के देवे समिधान के मताबिक जो हमें मिले हैं आज भारत बंद हुआ है सर अभी आपने कहात है कि मोदी जी को इस आंदोलन से डड़ना चाहिए लेकि मोदी जी जिसके इसारे पर काम कर रहे हैं मैं सिधा सिधा नाम लेदू मौहन बागवजी कहते हैं कि मैं तीन दिन के अंदर ऐसी फोर्स खड़ी कर दूँगा कि जो फोर्स के पास हत्यार नहीं ह वह मैं फोर्स उन हत्यारों के माद्यम से मैं तीन दिन के लिए तीन दिन मैं फोर्स है एकटी कर दूँगा तो यहां कि फोर्स है उन पर इनका भरोसा नहीं है और आप कहने हैं मोदी जी को डरना चाहिए देखे भागवजी जो आरेसेस जो संगठन है जाहिर सी बात है कि वो सम्धान विरोदी संगठन है पूरा देश जानता है कि वो बाबा साहिब के सम्धान को खतम करके वो मनस्मिती का राज इस देश के अंदर लागू करना चाहते हैं भागवजी से तो हम यहीं उम्मिद करते हैं जो कुछ उनोंने कहा है लेकिन जो भारत के सम्धान के मान वाले लोग हैं वो यह जानते हैं कि इस देश में कोई भी निजी आर्मी प्राइवेट आर्मी जो भी बनाएगा किसी भी तरह का उग्रवाद किसी भी तरह का अल्ट्रा जिस तरह से आरेसेस बात कर रहा है वो भारत के लोगों को जो समविधान की हिफाज़त के लिए जो लोग लड़ रहे हैं वो उनको कबूल नहीं है मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि मोहन भागवत किसकी शेह पे ये बात बोल रहा है आपने मुदी जी का नाम भागवत का नाम अलग लग लिया है मुदी जी कुछ नहीं है आरेसेस के सामने आरेसेस का एक विंग है सर देश के पुर्दान मंत्री है हम कह रहे हैं पुर्दान मंत्री मोहन भागवत है मोहन भागवत के खिलाफ मुदी जी एक काम नहीं कर सकते ना करते हैं मोहन भागवेट जी का ब्रहमनो उच्छवर के फिवर में एक आदेश गया होगा कि A.C.S.T. एकसे साहब हमारे अपरकास्ट लोगों को बड़ा तिकलीफ होती है तो वो शक्स जने हम हमारे वजीर आदेश में जिनको हम ने चुना हैं जो ये कहते हैं कि वो बाबा साथ भीमरों हम बेट करके चेले हैं समझते हैं चेले उन्होंने जो ये कांड किया है जिस तरह से आदालत में जाके इन्होंने जो कुछ किया है जी वह भारत के किसी भी शक्स को जो बहुजण है जो मोलनी वासी है हमें बिल्कुल कबूल नहीं है जी सर आप कह रहे हैं कि रोने करा है अनंद कुमार है prepare जी जो cabinet मंत्री है कि मंत्री है उन्होंने कांथ हम तो सम्विधान को change करने आएं अब ते मंघंझ करेंगे आपको क्यों confusion है कि भाजपा समिधान को बदलना नहीं चाहती है RSS भाजपा इसी काम के लिए आए हैं उनका मसवधा उनका concept clear है सवाल यह है कि जो हमारे बहुजन समाज से हमारे समाज को बेच के हमारे समाज के नाम पे जो लोग RSS नागपुर मोहन भागवत के चड़नों में बैठे हुए है नाम नहीं लूंगा मैं मुदी जी की RSS की हिम्मत इसलिए आज हुई क्योंकि हमारे समाज के नाम से उनके हाँ कुछ लोग हमारे समाज को बेच कर वहाँ बैठे हुए है और वो उसके लिए जिम्मेदार है मैं इसलिए यह जो नए यंग टक्स हैं जो आज आए हैं यहाँ पर मैं इनसे कहना चाहता हूँ कि यह जो बनी-बनाई विवस्था है चाहे वो SC में है, OBC में है, Minority में, FT में है इस नाम पे जो यह लीडर्स ने जो मोहन भागवत के हाँ अपना दीन और इमान बेचा है इनके परखचे उड़ाकर रोहित वहमुला के सपने को पूरा करने वाए लोग बाबा साब के सपने को पूरा करने वाले नौजवान आएं और उन कुरसी को उन सत्ता पर कबजा करके वो जो हमारी लड़ाई आज हम जिसके लिए कड़े में हम उसको पूरा करने के लिए आगे पड़ें सर एक घाव ठीक नहीं होता दूसरा घाव दे दिया जाता है कभी मुस्लिमों पे कभी दलितों पर कभी बैकवर्ड पर इनके निशाने पे यही दो-तिन इस तरीके की कौम है जिनको बार-बार जबजोरा जाता है चायबे मुला कांड हो सारंबुर का कांड हो गुना का कांड हो कोरे कांड हो अब जब इन्हें कुछ नहीं मिला तो अब इन्होंने एक किस तारीक को जो जजिनों ने जो जज्मेंट सुनाया है उससे पुरा भारत हिल चुका है और कि संभिधान के धज्जियां उड़ाई जा रहे है देखें बहुजनों को एक बात सिखनी पड़ेगी हमारे उत्रप्रदेश में राइबरिली में एक आप्टा कांड हुआ ओबीसी प्रधान के घर पे अंधादुन गोलियां चलाई गई ब्रहमर समाज के गुंडों ने दबंगों ने आपको मैं बताऊं बास्टपा के मिश्रा जी कॉंग्रिस के प्रमुतिवारी जी सपा के पांडे जी पाठक जी सर्वदली जो ब्रहमर नेता थे वो जो क्रिमिनल्स गुंडे हार्ड कोर क्रिमिनल्स मर्डर थे जिन्होंने हमारे वो बिसी समाज के उपर गोलियां चला के मागने की कोशिश की वो एक हो गए ब्रहमर मासबा का मीटिन हुआ लेकिन जब आज इतना बड़ा हर हफते घटना होती है हर हफते घटना होती है हम देखते हैं वीडियो आदी हो गए हैं बेसिकली हम लात खाने के आदी हो गए हमारा बोजन समाज और ये जो हिंदू गर्दी हमारे समाज में फैलाई जा रही है मुसल्मानों में मुसलिम गर दी अबोजन समाज में हिंदू गर दी जिस दिन इसके खिलाफ हम खड़े हो गए न RSS का पॉलिटिकली इस देश में कांड तै सर अभी कुछ लोग नारे लगा रहे थे और मैंना जगे जगे देखा कि दलिट मुसलिम करो भी चार कब तक सहोगे अत्या चार क्या दलिट मुसलिम एक हो सकता है देखे दलिट मुसलिमान ये सिर्फ प्यारे नारे देने से एकता नहीं बनेंगे हमारे देश में लड़ाई हम सिर्फ दलिट मुसलिम के क्यों बात कर रहे है पिछड़ा समाज अत्री पिछड़ा समाज और जो हाश्य पर समाज के लोग हैं जो 85% अपनी पापुलिशन को बनाते हैं उनके उनमें जो जिनके पास जमीन नहीं है बाबा साम ने जमीन के लिए कितने बड़े मारश्ट्रा में आंदोलन चला है हम तो जा रहे हम तो जो करोड़ों करोड़ दलिश समाज के लोग हैं ट्राइबल्स हैं जिनके पास जमीन नहीं है तो यह जो 85% समाज में जो जिन चीजों से जो वंचित हैं मौके के मामले में अब आपने डाइवर्सिटी डाइवर्सिटी के बारे में इस देश में नई से बैद दोबारा से फिल्मों में जिस तरह से अमरिका में काले स्माज स्माज की लोगों ने बलाक मैनोटी जिसको हम बोलतेएं वहाँ पर उन्हों अगर उसमें कोई ब्लाक हीरो है आप यह मत समझें कि वह इस वेसे ही मिल गया है तो हम तो कह रहे हैं कि अगर जब चक नियाए इस पचासी परसेंट समाज के लोगों को देश के चप्पे-चप्पे में हिस्सा नहीं मिलता है तो दलित बैकवर्ड माइनॉर्टी के लोगों क कि नहीं को एक सोच स्मझ के साथ इस रिश्ट्य को रिज्ट को चला पड़ेगा क्योंकि दिडंग लखित्र मारनिय वाला एक है क् другие हैं को तोत्रेप्रदेश में एक हजार नौसों इंकाउंटर हुए हैं उसमें तादात किसकी है आप चले जाओ नब्बे नाइन्टी एट परसेंट लोग हमारे स्सी ओबीसी माइनाउटी के लोग है और हम व्यस्त हैं कि भाई साथ पाकिस्तान से कब घुसेंगे मोदी जी मुस्लमान सबसे बड़ा समस्या है जिसी मुस्लमान से निपट जाएगा हमारा सब ठीक हो जाएगा यह आरसिस के लोगों ने समझा रखा है तो हम लोग हम सभी लोग अपने अपने समाज के बीच में जाकर जो ओहां खेल चल ला है उसको समझें और यह मुस्लिम गर्दी हिंदू गर्दी छोड़कर जिस दिन हमारा बहुजन समाज इकठा हुआ वह अपनी स्वारी लड़ाई को जित लेगा